घुटने का दर्द, ठेहुने का दर्द, जांघ का दर्द, कमर का दर्द, पीठ का दर्द, पसली का दर्द, बाँह का दर्द में बहुत। डॉक्टर बीरेंद्र आपका स्वागत करता हूं बीरेंद्र आयुर्वेदा चैनल पर। मैं आपको एक शास्त्रीय योग औषधि बतला रहा हूं, रास्नासप्तक क्वाथ। तो इसका वर्णन जो है सारंगधर संहिता पुस्तक में मिलता है और हमारे सारंगधर संहिता में इसका वर्णन है और इसका निर्माण, गुण, उपयोग और सेवन करने का विधि जो है हमारे आयुर्वेद के महर्षि सारंगधर संहिता में क्या वर्णन किए हैं, तो आपको वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाह रहा हूं। आज वीडियो को अंत तक बने रहिए। अगर इसको लाइक नहीं किए हैं तो इसे लाइक कर दीजिए। तो रास्नासप्तक क्वाथ का कौन कौन सी औषधि डालकर इसको निर्माण करते हैं। पहला औषधि डालते हैं रसना, दूसरा औषधि डालते हैं एरंड का जड़, तीसरा औषधि डालते हैं गिलोय, चौथा औषधि डालते हैं देवदारू, पांचवा औषधि डालते हैं पुनर्नवा, छठा औषधि डालते हैं सोंठ और सातवां औषधि डालते हैं अमलतास का गुद्दा। यानी 7 औषधि डालते हैं और सभी को बराबर बराबर मात्रा में ले लेते हैं और उसको चूर्ण कर देते हैं। चूर्ण करने के बाद एक शीशी के पात्र में उसको रख देते हैं और उस चूर्ण से 1 तोला चूर्ण निकालते हैं और 16 तोला जल लेते हैं और अग्नि पर चढ़ा देते हैं। जब अग्नि पर वह जो है 4 तोला शेष बजाता है पकते पकते और बाकी जो है जल जो है उड़ जाता है, तो उसको उतार कर ठंडा होने पर उसको छान लेते हैं और छानने के बाद उसमें थोड़ा सा रेड़ी का तेल डालते हैं और उसको सेवन करते हैं। तो इस औषधि के सेवन करने से विशेष करके आपको वात व्याधि में यह जो है बहुत अच्छा लाभकारी औषधि है। आपको घुटने का दर्द, ठेहुने का दर्द, जांघ का दर्द, कमर का दर्द, पीठ का दर्द, पसली का दर्द, बाँह का दर्द में बहुत अचूक काम करता है यह औषधि। रामबाण की तरह यह औषधि काम करता है और विशेष करके सभी प्रकार के वात व्याधि में यह औषधि बहुत लाभकारी है। पेट दर्द को भी यह औषधि जो है दूर करता है। और आपको मात्रा जो है पहले मैं बता चुका हूँ, 4 तोला जो क्वाथ बच जाता है उसको छान कर प्रतिदिन पीना है। और इस वीडियो देखने के लिए मैं आपको धन्यवाद दे रहा हूँ। जय धन्वंतरी, जय आयुर्वेद।